तो नमस्कार दोस्तों, hello everyone, good morning, good afternoon, जब देखिए बाद में वीडियो देखिए तो गुड इवनिंग। आज हम लोग का टॉपिक है इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी या ElectronAffinity. किस टॉपिक के बाद ये टॉपिक आया है हम लोगों ने लाया है? आयोनाइजेशन एनर्जी के ठीक बाद। मैं आयोनाइजेशन एनर्जी के क्वेश्चंस लेक्चर नोट्स में ऐड कर दूंगा, उसको आपको प्रैक्टिस कर लेने हैं। चलिए आइए ElectronAffinity को बिना किसी विलंब के स्टार्ट करते हैं। ये आयोनाइजेशन किस चीज से रिलेटेड है पहले देख लिया जाए। Related with ionization of atom और molecule by addition of electron. जैसे आयोनाइजेशन एनर्जी में आप क्या करते थे, आपने बोला था कि वो रिलेटेड था आयोनाइजेशन ऑफ एटम और molecule by removal of electron. यहां पे क्या बोल रहे हो, related with ionization of atom और molecule by addition of electron. जैसे अगर मान लो कि आपको ओ गैसियस है, वहां आपने निकाला था, यहां आपने ऐड करना तो ओ माइनस गैसियस बना। तो इसी प्रोसेस का जो डेल्टा एच है, जो कुछ भी है उस पर बातचीत होगी। This is electron gain enthalpy. आपको समझ में आ गई चीजें? जैसे वहां पे आपने क्या पढ़ा था, जो आपका O gaseous O plus gaseous में जाता था, तो उस प्रोसेस का जो डेल्टा एच होता था दैट वाज आयोनाइजेशन एंथैल्पी, और ये इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। chemistry में इंथैल्पी और एनर्जी एक चीजें नहीं है, डेफिनेटली अलग-अलग चीजें हैं, लेकिन हम लोगों को आ, करना क्या होता है, एक्चुअली ट्रेंड्स पर बातें करनी होती है, रिलेटिव कंपेरेबल वैल्यूज पर बातें करनी होती है। इसलिए हम लोग रफली इनऑर्गेनिक chemistry में बहुत ज्यादा डिफरेंशिएट नहीं करते हैं। लेकिन फिर से एक बार बोल दूं, दोनों चीजें एग्जैक्टली सेम नहीं होती। आगे बात करें, आप आखिर इलेक्ट्रॉन ऐड कहां पे करोगे, एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन कहां पे होगा, जरा सोचो कहां पे होगा, किस ऑर्बिटल में। और जब भी आप वीडियोस देखते हैं, रिकॉर्डिंग्स देखते हैं, तो हमेशा ये ध्यान रखें, एक चीजों को, एक चीज को प्रैक्टिस में डालें। ऑनलाइन बहुत बड़ी चीज हो गई है और है भी बहुत, मतलब आप किसी से भी पढ़ना चाहते हैं तो आप विदाउट कवरिंग एनी डिस्टेंस आप कर सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं। तो इसको ना थोड़ा सा डिसिप्लिन में लाने की जरूरत होती है। ऑनलाइन में प्रॉब्लम कहाँ है, उस प्रॉब्लम को खत्म करना होता है। प्रॉब्लम होता है फोकस का, प्रॉब्लम होता है कंसंट्रेशन का।
तो एक उसको खत्म करना है, तो कंसंट्रेशन और कैसे बनाया जाए, फोकस कैसे बनाया जाए, कैसे डिस्ट्रैक्शन को खत्म किया जाए। क्योंकि होता क्या बेसिकली जब भी हम कोई वीडियो देखते हैं, अब एक इंसान को देख रहे हैं, सिर्फ एक ही इंसान को देख रहे हैं, तो मन थोड़ा सा कहीं ना कहीं डिस्ट्रैक्ट करता है कोई दूसरी चीजें भी देखने को, तो दाएँ बाएँ हम स्विच कर जाते हैं या अभी नहीं देखेंगे बाद में देखेंगे, और डिसिप्लिन नहीं है वहाँ, कोई रेस्ट्रिक्शन है नहीं, तो तुरंत अपन शिफ्ट कर जाते हैं, कुछ भी वो नहीं पढ़ेगा साला। तो ऐसी चीजें होती हैं। तो ऐसे सिचुएशन में क्या करना होता है, कैसे इस डिस्ट्रैक्शन को कम किया जाए। जब भी टीचर्स बोलते हैं ना तो आप साथ में बोला करें, बिना इस चीज की परवाह किए अगल बगल में कौन बैठता है, क्योंकि आपको सीखना नहीं समझ में आया मैंने क्या बोला। मेरे कहने का मतलब मैंने बोला कि ओ गैसियस को ओ माइनस गैसियस में ले जाना है, तो एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन टू किस ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन ऐड होगा। तो ऐसा नहीं कि सुनना है सर क्या बोलेंगे फिर मैं वो सोचूँगा कि ये सही है कि नहीं, मेरे को समझ में आया कि नहीं। क्या करना चाहिए, उसी वक्त आपको रिएक्ट करना चाहिए और कोशिश करें थोड़ा लाउडली बोले। इसमें कोई शर्म की बात नहीं है, आपने अपने पैसे आपने ही दिए, कोई आपका बगल का अगल बगल बैठा हुआ आपके दोस्तों ने पैसा नहीं भरा है, फीस नहीं दी है। आप IIT में जाओगे, किसी मेडिकल कॉलेज में जाओगे, ये भी आपकी खुद की स्ट्रेंथ एबिलिटी डिसाइड करेगी। आपका पड़ोसी कितना बगल वाला पढ़ने में तेज है या पढ़ता है या नहीं पढ़ता, उससे आपका IIT में सिलेक्शन या किसी मेडिकल कॉलेज में सिलेक्शन नहीं होने जा रहा। ठीक है, आप खाना खाओगे आप ही को फायदा होगा, पड़ोसी को नहीं। या पड़ोसी कुछ अच्छा चीज खाएगा बगल वाला, उससे आपको फायदा नहीं आने जाना, सिर्फ खुशबू आएगी और दिमाग डिस्ट्रैक्ट होगा। कहने का क्या मतलब है, इस बात पर बिल्कुल ध्यान नहीं देते हैं लोग क्या सोचेंगे। यदि ये भी हम ही सोचें लोग क्या सोचेंगे, तो फिर लोग क्या सोचेंगे। तो बाकी लोगों को जो सोचना सोचने दे, आपका काम क्या है, उसको लाउडली बोलना, कोई शर्म की बात नहीं है। आप कभी सोचते हैं आपको ये परेशानी महसूस होती है कि आप डिस्ट्रैक्ट कर जाते हैं दाएँ बाएँ? मेरी बात को गौर से सुनना। चल देते हो पुष्पा देखने, चल देते हो बाहुबली देखने, दोस्तों से बातचीत करने लगते हो, कोई आ गया, मम्मी आ गई, कोई कोई आ गया घर में, बेटा एक गिलास पानी ला, चल दिए उधर। कभी ये सोचते हो एक टीचर के नजरिए से इस ऑनलाइन क्लास को टीचर कहाँ देखते हैं? तुम एक स्क्रीन को देखते हो, उस स्क्रीन की साइज अगर आपका लैपटॉप है तो अच्छा खासा है, बारह इंच है, अगर आपका टैब है तब भी दस इंच है, अगर आपका फोन है तब भी आठ इंच नौ इंच है। और पता है एक टीचर कहाँ देखते हैं? सोचो सोचो एक टीचर कहाँ देखते हैं। टीचर को एक पॉइंट पे देखना होता है, कैमरा में एक पॉइंट पे, सिर्फ एक पॉइंट पे। तो कितना डिफिकल्ट होगा यार, तुम दस इंच का स्क्रीन देख सकते हो तब तुम डिस्ट्रैक्ट कर जाते हो, और टीचर को क्या, तुमने सामने वाले को क्या काम दिया हुआ, एक पॉइंट पे देखना। जी हाँ, एग्जैक्टली कैमरा के लेंस के एक पॉइंट पे देखना होता टीचर को।
मैं भी आपकी तरह इधर उधर दाएं बाएं देख करके अगर पढ़ाऊं तो कैसे हो सकता, कोई भी टीचर। तो क्या मैं ये सोचूं कि कोई मुझे देख रहा है, मेरा स्टूडेंट मेरे को देख रहा है, ऑनलाइन देख रहा है, वो क्या सोचेगा कि सर मेरे को घूर क्यों रहे हैं? आप समझ रहे हैं मेरी बातों को। इसीलिए ये चीज कभी ना सोचें कि आप एकदम ना सोचें आप कि बगल वाला क्या बोल रहा है, एकदम बोल देना। मैंने बोला किस ऑर्बिटल में ऐड होना, एकदम नॉर्मल वॉइस में, जैसे क्लासरूम में टीचर पूछते हैं बेटा, उस तरह से रिएक्ट करना। क्या sir two P atomic orbital में। और अगर नहीं समझ में आया तो भी बोलना है सर नहीं समझ में आया, और टाइप कर देना। क्लियर है? लेकिन बोलना है। एक दिन दो दिन बाद दोस्त लोग अपने हट जाएंगे, समझेंगे कि इसका अलग है। चलो आ जाओ। तो कहां पे ऐड करोगे? टू पी में, क्योंकि इसके जो कॉन्फ़िगरेशन है आपके वो क्या थे, two S two, two P four. तो आप बाहर वाले में ऐड करोगे। अब टू पी में तीन बॉक्सेस हैं, आप किस बॉक्स में ऐड करोगे? ध्यान से सोचो। क्या फर्स्ट बॉक्स में ऐड होगा? नहीं होगा, क्योंकि ऑलरेडी दोनों इलेक्ट्रॉन ऑक्यूपाइड है। सेकंड में होगा या थर्ड में होगा? सोचो, सेकंड बॉक्स में ऐड होगा या थर्ड में ऐड होगा? तो अगर आपने सोचा कि सर दोनों में से किसी में ऐड हो सकता तो आपका जवाब सही है, लेकिन अगर आपने सोचा कि सेकंड में ऐड होगा तो जवाब गलत है। ये दोनों बराबर एनर्जी वाले हैं, इसलिए इन दोनों में से कहीं भी इलेक्ट्रॉन ऐड किए जा सकते हैं। तो या तो यहां पे या यहां पे। तो addition of electron to two P atomic orbital आपने बना दिया। अब इसी तरीके से मॉलिक्यूल में भी इलेक्ट्रॉन का एडिशन हो सकता है दोस्त। ध्यान से, आपने इलेक्ट्रॉन ऐड किया तो क्या बन गया आपका O2 माइनस। अब यहां पे इलेक्ट्रॉन कहां पे ऐड हुआ? एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन कहां पे हुआ? याद करो, याद करो, हमने पढ़ाया है। एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन टू कहां पे, याद करो हमने पढ़ाया है, pi star two P anti bonding molecular orbital. हमने मैग्नेटिक प्रॉपर्टी में भी करवाया है आप लोगों को। ताबिश, गर्व, आयुष, सुशांत, सब लोग एक ही नंबर से, एक ही फोन से हैं जी, ऑनलाइन चार के चार लोग। हाँ, अब उधर से सुशांत शिफ्ट कर गया है लकी के फोन पे। सुशांत, अनंत, गुड आफ्टरनून। मतलब एक फोन में क्या लटके पड़े हो मधुमक्खी की तरह। चल आ जा। तो बेटा इसका क्या है कॉन्फ़िगरेशन, ये देख ले क्या था यहाँ पे, अगर नहीं ध्यान में है तो कोई बात नहीं है, मैं लिख दे रहा हूं। Pi star two P X और pi star two P Y.
यही था ना। इन दोनों में से एक बार फिर से कहीं भी आप ऐड कर सकते हो, उधर या इधर किसी में भी। क्लियर है? आ जाओ। तो इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी या ElectronAffinity, हमने बोला पहला पेज है, ये बहुत मामूली सा चीज है इसमें कि ये रिलेटेड है एटम या मॉलिक्यूल को आयोनाइज करना। तो आयोनाइज अपन दो तरीके से कर सकते हैं, एक इलेक्ट्रॉन निकाल के और एक गेन करके। जब आप निकाल के आयोनाइज करते हो, पॉजिटिव चार्ज लाते हो, तो वहां जो डेल्टा एच रिलेटेड होता है, उससे कंसर्न होता है, उसको आप आयोनाइजेशन इंथैल्पी, आयोनाइजेशन एनर्जी बोलते हो। और जब आप क्या करते हो बेटा, इलेक्ट्रॉन ऐड करके आयोनाइज करते हो, तो उस समय का जो डेल्टा एच उससे रिलेटेड है वो क्या है, ElectronAffinity या इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी। बहुत सारी चीजें बाकी है, आइए नेक्स्ट पेज में ले चलता हूं आपको। कोई डाउट हो तो तुरंत, एकदम तुरंत पूछना है, कोई विलंब नहीं, तुरंत का तुरंत पूछना। आ जाओ। नाउ अब आप जो ऐड करेंगे, जरा इस पॉइंट को समझा जाए। ऑब्वियस सी बात है, आइसोलेटेड एटम में ऐड करेंगे, जैसे आइसोलेटेड एटम से आपने निकाला है, यहां पर Z है, लेकिन बाउंड्री पर, पेरीफेरी पर जो Z का इफेक्ट काम करता है, आप इसको क्या बोलते हो बेटा, Z इफेक्टिव ना, यही Z इफेक्टिव काम करता है पेरीफेरी पर, मतलब न्यूक्लियर चार्ज, क्योंकि यहां पे इलेक्ट्रॉन है इसके ऑर्बिट्स में, ऑर्बिट्स में चारों तरफ क्या है, इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है। तो इसके Z के इफेक्ट के वजह से ये बंधा हुआ है, कोई बाहर से एक इलेक्ट्रॉन, सही है, जब इसके एरिया में प्रवेश करेगा, एंटर करेगा, अच्छे से पॉइंट को सुनेंगे, कोई बाहर से एक इलेक्ट्रॉन जब इसके एरिया में, रीजन में अप्रोच करेगा, तो चूंकि ये नेगेटिव चार्ज और ये पॉजिटिव चार्ज का इफेक्ट है Z इफेक्टिव, पॉजिटिव चार्ज का इफेक्ट है Z इफेक्टिव, तो ये इसको अपने आप पुल कर लेगा। कुछ समझ में आया? स्पॉन्टेनियस एडिशन होगा, आप नहीं करवा रहे, आप इंफिनिटी पर से किसी इलेक्ट्रॉन को बस ला करके इसके फील्ड में छोड़ दे रहे हैं, ठीक वैसे जैसे किसी मैग्नेट के फील्ड में किसी मैग्नेटिक सब्सटेंस को ले जाकर के आप रिलीज कर देते हैं, छोड़ देते हैं, उसके बाद वो स्पॉन्टेनियस अट्रैक्शन के थ्रू उसके पास चला जाता है क्लोज। तो अगर आप एक बार इसके फील्ड में कहीं पर ले जाकर के आपने छोड़ दिया, फील्ड मतलब क्या हुआ, ये जो जेड का असर जहां तक है, पॉजिटिव चार्ज का इफेक्ट जहां तक है, तो ये अपने आप ले लेगा। तो आप बोलोगे कि ये जो एडिशन है ये स्पॉन्टेनियस एडिशन है। अच्छे से सीखिएगा बेटा, ये एडिशन स्पॉन्टेनियस एडिशन है, लेकिन थियोरेटिकली, थियोरेटिकली सर आपने क्या बोला, क्यों बोला थियोरेटिकली? हमने थियोरेटिकली इसलिए बोला क्योंकि प्रैक्टिकली आप समझ सकते हैं कई एक बार ऐसा होता है कि एटम इनर्ट गैस और नोबल गैस है तो वो इलेक्ट्रॉन तो लेगा नहीं क्योंकि उसके सेल तो क्लोज है, आउटर मोस्ट ऑर्बिट फुल है। तो थियोरेटिकली अगर सामान्य तौर पर बात की जाए, इन जनरल अगर बात की जाए, तो किसी एटम के तरफ एक फ्री इलेक्ट्रॉन को ले जाए तो उसके फील्ड में आने के बाद जेड के न्यूक्लियर चार्ज के इफेक्ट में आने के बाद वो एडिशन अपने आप हो जाता है। और हमने आपको पढ़ाया है अगर कोई अपने आप एडिशन हो तो डेल्टा एच नेगेटिव बोली जाती है, ठीक है। अगर आपने करवाया तो डेल्टा एच पॉजिटिव। इसी डेल्टा एच को आप बोलेंगे ध्यान से इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी इजी वन, क्योंकि पहली बार ऐड कर रहे हैं तो इजी ई वन, या आप इसको ई ए वन बोलेंगे, ElectronAffinity, ठीक है, easy electron gain enthalpy, E A ElectronAffinity. मैं क्लियर करूंगा धीरे धीरे। अब इस तरह से वो एटम न्यूट्रल न रह करके अनायन हो गया, सही है। तो इस तरह से ये अनायन बन गया। तो इस तरह से एक बेसिक डेफिनेशन क्या तैयार करोगे, आराम से आ जाओ। ElectronAffinity का, ElectronAffinity या इंथैल्पी का, इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी का बेसिक डेफिनेशन क्या तैयार होगा, it is the amount of energy released, amount of energy released, negative sign आएगा, ये लो नेगेटिव हमने लगा दिया इसमें, या नेगेटिव अभी छोड़ दो, हटाओ। It is the amount of energy released, negative का मतलब रिलीज्ड, कब, when an extra electron is added, कहां पे, टू द आउटर मोस्ट ऑर्बिट, किसका, ऑफ एन आइसोलेटेड, अकेला गैसियस एटम। हमने फिर बोला मॉलिक्यूल में भी ऐड हो सकता है, लेकिन जैसे आयोनाइजेशन एनर्जी में भी हमने आपको पढ़ाया कि एटम में भी ऐड होता है, लूज होता है एटम से भी और मॉलिक्यूल से भी, लेकिन सामान्य तौर पर एटम से निकालना आसान होता है, इस वजह से आप एटम में ही ऐड करते हैं, सॉरी निकालते हैं, क्योंकि मॉलिक्यूल में इलेक्ट्रॉन्स पॉलीसेंट्रिक जोन में फंसे होते हैं और बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में फंसे होते हैं। हमने आपको क्लियर पढ़ाया। तो एटम से निकालना आसान होता, उसी तरह एटम में ऐड करना आसान होता है। वजह क्या है, मॉलिक्यूल अपने आप में बनता है, एटम कंबाइन करके अपनी पोटेंशियल एनर्जी लो कर लेता है, स्टेबलाइज हो जाता है, इसलिए मॉलिक्यूल में ऐड होना डिफिकल्ट होता है रिलेटिवली। कभी-कभी मॉलिक्यूल में भी ऐड होना आसान होता है, जैसे कभी-कभी मॉलिक्यूल से निकालना आसान था, हमने पढ़ाया था। तो उतना ज्यादा नहीं झमेले में जाना, आपको स्ट्रेट क्या बोलना है कि it is the amount of energy released, negative मतलब released, when an extra electron is added to the outermost orbit of an isolated अकेला गैसियस एटम। क्लियर हो गया? किन्हीं को डाउट है तो बेटा बोलिएगा। सो, It is the, it मतलब ElectronAffinity की बात हो रही है या गेन इंथैल्पी की। It is the amount of energy released. इन दोनों में थोड़ा सा फर्क है, वो फर्क मैं आगे क्लियर करूंगा, अभी दोनों को एक ही चीज लेके चले आप, ठीक है। It is the amount of energy released when an extra electron is added to the outermost orbit of an isolated gaseous atom. सही है। बाय इक्वेशन आप इसको ऐसे प्रेजेंट कर सकते हैं, X gaseous plus an electron makes X minus gaseous and delta H of this equation is electron gain enthalpy. आप ऐसे इसको प्रेजेंट कर सकते हैं आराम से। अब पॉइंट वाइज आइए। हमने आपको यह बताया कि चूंकि प्रोसेस स्पॉन्टेनियस है थियोरेटिकली, इसलिए डेल्टा एच नेगेटिव होगा, मतलब एनर्जी रिलीज होगी। किन्हीं को अगर इस बात पे डाउट है कि सर एनर्जी रिलीज क्यों होगी इस प्रोसेस में, तो पूछ सकते हैं, अदरवाइज मेरे को लगता नहीं कि अभी इस पेज में कोई वैसा डाउट आना चाहिए आप। तो हमने इस सेकंड पेज में डिफाइन किया, समझाया आपको कि बेसिकली इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी है क्या और क्यों मॉलिक्यूल में ही ऐड नहीं करते हैं, सामान्य तौर पर एटम में ऐड करते हैं। एफिनिटी और इंथैल्पी को अभी एक लेके चले, मैं आगे धीरे धीरे डिफरेंशिएट कर दूंगा कि दोनों में अंतर क्या है। एकदम वीडियो पर बने रहे, कोई डाउट हो तो तुरंत पूछ ले आप। आइए पेज नंबर 3 ध्यान से, फैक्ट्स एंड एप्लीकेशंस अच्छे से देखते जाए। इन इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी। अब जब आप ये पढ़ेंगे तो धीरे धीरे आप ब्लॉक में चले जाएंगे, मतलब S and P block, D block नहीं पढ़ना है इसमें। आयोनाइजेशन एनर्जी में जैसे एस ब्लॉक भी पढ़ने थे, पी ब्लॉक भी पढ़ने थे, डी ब्लॉक भी पढ़ने थे, एफ ब्लॉक भी पढ़ने थे, हमने चारों ब्लॉक पढ़ाया था, इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों के एरिया में है वो। तो एफिनिटी में सिर्फ एस और पी ब्लॉक पढ़ने हैं, हालांकि ये ट्वेल्थ वाला ही एरिया है, इलेवेंथ का एरिया नहीं है, क्योंकि आपको एफिनिटी पढ़ना होता है सेवन ए ग्रुप में, सिक्स ए ग्रुप में और फाइव ए ग्रुप में। ये तीनों ही ग्रुप आपके ट्वेल्थ का एरिया है, तो आप आराम से कह सकते हैं कि ये जो फैक्ट्स एंड एप्लीकेशंस हैं ये अपने ट्वेल्थ वाले एरिया, ठीक है। आ जाइए, तो अब मैं करता हूं ब्लॉक में, आ जाओ। पहला एप्लीकेशन, सक्सेसिव एफिनिटीज। सर ये क्या लिखा आपने? ये वही लिखा जो आयोनाइजेशन एनर्जी में लिखा था, सक्सेसिव आइज वैल्यूज या सक्सेसिव आयोनाइजेशन एनर्जी, लगातार इलेक्ट्रॉन निकालना, तो यहाँ लगातार इलेक्ट्रॉन ऐड करना। ठीक है, आ जाओ। आप एक्स गैसियस एटम से में पहली बार एक इलेक्ट्रॉन ऐड करते हैं और बनाते हैं दोस्त एक्स माइनस गैसियस। आराम से समझिएगा, इस प्रोसेस का जो डेल्टा एच होगा that should be minus E A one या माइनस, ध्यान से सुनिएगा, चलिए ऐसे लिखते हैं, माइनस ई जी ई वन, हम्म, इसको भी हटाइए, ऐसे लिखते हैं ई जी ई वन, पहले ऐसे समझिए। अब दोबारा एक्स माइनस में फिर एक इलेक्ट्रॉन ऐड करते हैं, कंटिन्यूअस वन बाय वन। बढ़िया से देखें, हमने बोला सक्सेसिव एफिनिटीज में वन बाय वन ऐड करने हैं, तो ये आपका अभी न्यूट्रल एटम है, हमने एक इलेक्ट्रॉन दिया और इसने इसको वेलकम किया, आराम से ये ऐड हुआ। तो ऑब्वियस सी बात है ये प्रोसेस एक्सोथर्मिक होगा या इंडो? सर एक्सोथर्मिक। मतलब क्या हुआ sir? Energy releasing, energy releasing step है, एनर्जी रिलीज होगी। अगर मैं बोलूँगा क्यों होगा ऐसा, तो आप बोलोगे सर क्योंकि ये स्पॉन्टेनियस एडिशन है, स्वतः इलेक्ट्रॉन अपने आप ऐड हुआ है, इसलिए सर एनर्जी रिलीज होगी। अब मैं बोलूं कि इस प्रोसेस का जो डेल्टा एच है that is E G E one, electron gain enthalpy one, मतलब वन मतलब पहली बार। चूँकि एनर्जी रिलीजिंग है इसलिए नेगेटिव लगेगा, तो आप इसको बोल दो माइनस ई ए वन। नहीं समझ में आया क्या बोल दिया आपने? Minus E A one. Minus किस चीज को दिखा रहा? एनर्जी रिलीज होने को। और इसका जो एक्चुअली जो एनर्जी की वैल्यू है, इंथैल्पी की वैल्यू है, that is electron gain enthalpy. लेकिन जब आप नेगेटिव साइन लगा रहे हैं, मतलब क्या हुआ, जब आप टेंडेंसी की बात कर रहे हैं तो that is now called electron affinity. Electron के लिए एफिनिटी लगाओ। सर समझ में नहीं आया, अगले केस से फिर से समझा दे रहा हूँ। मान लो बेटा आपने अनायन में फिर ऐड किया, अब आपका क्या बन गया सर? मेरा अनायन बन गया। अब इसमें दोबारा अपन एक इलेक्ट्रॉन ऐड करते हैं, अच्छे से देखेंगे और इस भ्रम में नहीं रहेंगे कि वीडियोस बाद में अवेलेबल रहेंगे, मैं हटा लूँगा ध्यान से। तो x माइनस में फिर एक इलेक्ट्रॉन ऐड किया तो क्या बन गया? X पर टू माइनस गैसियस। अब मैंने क्या बोला दोस्त, इस स्टेप का जो डेल्टा H है that would be E G E two, electron gain enthalpy two. अब पॉइंट क्या है, इस बार ये अनायन बन गया। क्या बन गया? अनायन।
अनायन मतलब इसके चारों ओर एक तो साइज भी बड़ा हो गया, अनायन मतलब इसकी बाउंड्री पर अब नेगेटिव चार्ज का डेंसिटी आ गया। तो जब ये इलेक्ट्रॉन आएगा तो भाई साहब अब अनायन रिपेल करेगा। आप समझ पा रहे हैं, क्योंकि अनायन में भी नेगेटिव चार्ज और ये भी नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव नेगेटिव के बीच अब रिपल्सन होगा। जब रिपल्सन होगा तो ऐड होगा नहीं, लेकिन आपको तो ऐड करना है, तो आप जब ऐड करेंगे तो इस बार स्पॉन्टेनियस नहीं होगा। तो आप बोलोगे कि सर इसका मतलब क्या ये नॉन स्पॉन्टेनियस एडिशन है? जी हाँ बिल्कुल, जब सेकेंड बार में ऐड करोगे तो ये नॉन स्पॉन्टेनियस एडिशन है, मतलब आपको एनर्जी देनी होगी, आपको इलेक्ट्रॉन ऐड करने में आपको बाहर से वर्क डन करना पड़ेगा। तो आपका ध्यान से सुनेंगे, आपका ये अब इंडोथर्मिक हो जाएगा, ये अपने आप प्रोसेस नहीं है, मतलब एनर्जी रिक्वायरिंग स्टेप हो जाएगा, इंडोथर्मिक हो गया। इसीलिए हमने बोला कि स्टैंडर्ड डेफिनेशन में आपने क्या लिखा है, it is the amount of energy released, जबकि और हमने बोला स्पॉन्टेनियस एडिशन थियोरेटिकली मान लो, क्योंकि न्यूट्रल एटम है, यहां रिपल्सन क्यों हुआ? क्योंकि ये अनायन हो गए, अनायन में नेगेटिव चार्ज आ गई डेंसिटी ऑलरेडी, ऑलरेडी वहां पर नेगेटिव चार्ज की डेंसिटी और ऊपर से आप इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज डाल रहे हो तो रिपल्सन हुआ, इस वजह से एनर्जी रिक्वायर्ड। अब ध्यान दो, तो इसका जो डेल्टा एच होगा वो ई जी ई टू होगा, लेकिन एनर्जी की वैल्यू लिखने से तो समझ में नहीं आएगी ना रिपेल हुआ। मेरी बात समझ पा रहे हैं मैंने क्या बोला? मैंने बोला एनर्जी की वैल्यू लिखने से ये तो क्लियर नहीं होगा ना कि रिपेल हो रहा है। रिपेल हो रहा है दिखाने के लिए आपको पॉजिटिव साइन लगाना होगा। नहीं समझ में आया? अब क्लियर हो रहा होगा थोड़ा। जब आप टेंडेंसी नेगेटिव और पॉजिटिव साइन टेंडेंसी को दिखा रहा, नेगेटिव साइन मतलब लगाव है, एफिनिटी है, अफेक्शन है, अपने आप एडिशन हो रहा। पॉजिटिव साइन मींस रिपल्सन है, उसको अफेक्शन नहीं है, लगाव नहीं है, हमने जबरदस्ती ऐड करा है। तो जब आप रिलेटिव टेंडेंसी की बात करते हैं तब आप एफिनिटी की बात करते हैं, और जब आप एनर्जी मैग्नीट्यूड की, इंथैल्पी के मैग्नीट्यूड की बात करते हैं तब आप इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी की बात करते हैं। आपको चीजें समझ में आई होंगी। फिर से रिपीट कर रहा हूं, जब आप उस प्रोसेस के सिर्फ डेल्टा एच पर बात करते हैं तब आप इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी पर बात करते हैं, लेकिन जब आप टेंडेंसी पर बात करते हैं तब आप ElectronAffinity पर बात करते हैं।
टेंडेंसी मतलब है या नहीं, एफिनिटी है या नहीं, अफेक्शन है या नहीं। तो जब अफेक्शन है तो एडिशन स्पॉन्टेनियस होगा, तो उस समय में आप नेगेटिव लिखेंगे, और जब एडिशन नहीं होगा, समझ रहे ना, जबरदस्ती आपको ऐड करना है, रिपल्सन होगा, उस समय में पॉजिटिव लिखा है। तो आप कह सकते हैं इस तरह से इन दोनों में फर्क यही है कि जब आप इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी की बात करते हैं तो यह कंपैरिजन है अमाउंट ऑफ इंथैल्पी इन्वॉल्व्ड, और जब आप एफिनिटी की बात करते हैं तो यह कंपैरिजन है relative tendency towards addition of an electron. मैं अगले पेज में फिर से क्लियर करके लिख दे रहा हूं, एकदम अच्छे से समझना ध्यान से। That is electron gain enthalpy, मैंने क्या बोला, ये मेजरमेंट है डेल्टा एच इन्वॉल्व, ठीक है। और हमने ElectronAffinity क्या बोला, ये मेजरमेंट है किस चीज का, measurement of relative tendency towards addition of electron, समझ रहे हैं ना, इलेक्ट्रॉन ऐड करने के तरफ अगर आपका एफिनिटी हमने नेगेटिव लिखा, इसका मतलब क्या हुआ कि एफिनिटी ज्यादा है, अफेक्शन है, और अगर हमने इसको पॉजिटिव वैल्यू से दिखाया, इसका मतलब क्या है, एफिनिटी काफी कम है, मतलब अफेक्शन नहीं है, तभी तो रिपेल किया वो। आपको अब चीजें समझ में आ गई होंगी। तो सो इसीलिए अब जो कहानी बनेगी वो कैसे बनेगी ध्यान देते जाए। कहानी ये बन रही है कि एक्स गैसियस पर आपने ऐड किया तो एक्स माइनस हुआ। अब आप एक ही चीज इस्तेमाल करें, हमने डिफरेंस क्रिएट कर दिया, लेकिन आप इस्तेमाल एक ही चीज करें। एक ही चीज मतलब आप डिफरेंशिएट ज्यादा ना करें गेन इंथैल्पी और एफिनिटी को, आप दोनों को एक ही चीज समझें, बस माइनस प्लस के साथ हमेशा रिप्रेजेंट करें, और ElectronAffinity बोलचाल की भाषा में बोले कोई दिक्कत नहीं है, इंथैल्पी बोले कोई दिक्कत नहीं। बस हमने डिफरेंशिएट कर दिया कि जब आप उसमें अमाउंट ऑफ इंथैल्पी इन्वॉल्व्ड की बात कर रहे हैं तो वो इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी हो गया, ठीक है ना। लेकिन जब आप बातें कर रहे हैं रिलेटिव टेंडेंसी की, तो उस समय में ElectronAffinity हो गया, ठीक है। धीरे धीरे चीजें और क्लियर होती जाएंगी, आप मिला जुला करके एक टर्म क्या करें, मतलब दोनों टर्म को एक ही समझ करके आप काम करें। माइनस मतलब अफेक्शन होना, प्लस मतलब अफेक्शन नहीं होना, जबरदस्ती ऐड करी गई है। तो इस स्टेप का डेल्टा एच क्या हुआ बेटा, सर माइनस ई ए वन, अब क्लियर हो गया। अब एक्स माइनस अनायन में जब ऐड किया सर, इस बार तो एफ रिपल्सन होगा।
इसीलिए सर डेल्टा एच जो होगा वो प्लस ई ए टू होगा। आपको समझ में आ रहा है प्लस क्यों हुआ? अब यदि मैं एक्स पर टू माइनस फिर ऐड करूं, ध्यान से सुनोगे अच्छे से, जबरदस्त क्लियर होगा अगले पेज में जाके सब क्लियर हो जाएगा, एकदम गारंटी। एक्स पर थ्री माइनस हुआ प्लस ई ए थ्री। आप जरा सोचें, आपने इसको बोला फर्स्ट ElectronAffinity, आप इसको क्या बोलोगे सर? इसको बोलूंगा सेकंड ElectronAffinity, इसको क्या बोलोगे सर? थर्ड ElectronAffinity. एकदम क्लियर हो जाएगा अगले पेज में जाके। अब क्या कहानी है, यहां पर जो अनायन में नेगेटिव चार्ज, देखो एटम छोटा है, अनायन बड़ा और ये और बड़ा, यहां पर जो नेगेटिव चार्ज आएगा, जब दो माइनस हुआ तो ये डेंसिटी और बढ़ जाएगा। आप समझ रहे हैं? इसीलिए यहां पर जो एफ रिपल्सन है, समझ रहे हो दोस्त, इसके रिस्पेक्ट में यहां पर जो एफ रिपल्सन होगा वो काफी ज्यादा होगा। आपको समझ में आ रहा है क्यों काफी ज्यादा होगा? क्योंकि पहले नेगेटिव चार्ज कम था, अब नेगेटिव चार्ज का अमाउंट बढ़ गया तो रिपल्सन बढ़ेगा। अगर रिपल्सन बढ़ेगा तो अब क्या है, इन दोनों में ये मोर पॉजिटिव हो जाएगा, ज्यादा एनर्जी देनी होगी। ध्यान से सुनेंगे, यहां से यहां पर आपको और जबरदस्ती करनी होगी। तो मैं अगर बोलूं, ध्यान से सुनोगे, अच्छे से क्लियर कर लो, मैं बोलूं कि बेटा एनर्जी का जो इंथैल्पी का जो मैग्नीट्यूड होगा, अमाउंट, वो यहां से यहां पर ज्यादा होगा या कम, तो इंथैल्पी का अमाउंट ज्यादा होगा। क्यों? क्योंकि रिपल्सन ज्यादा होगा, तो ज्यादा एनर्जी आपको पुट करनी होगी। तो अब जो वैल्यू आएगा, वैल्यू मैग्नीट्यूड, उस वैल्यू का मैग्नीट्यूड वो पहले से ज्यादा आएगा। लेकिन जरा सोचो अफेक्शन क्या हुआ, लगाओ, वैल्यू पहले से ज्यादा आएगा लेकिन अफेक्शन क्या होगा, लगाओ सर, लगाव कम हो जाएगा, क्योंकि यहां पर कम रिपल्सन था, यहां रिपल्सन बढ़ गया तो लगाव कम हो गया। अब आपको चीजें समझ में आ गई। वही हमने बोला कि जब आप इंथैल्पी की बातें करते हैं तो डेल्टा एच की बातें करते हैं, वैल्यू की बातें करते हैं, लेकिन जब आप एफिनिटी की बात करते हैं तो आप रिलेटिव टेंडेंसी की बात करते हैं। तो वैल्यू वाइज जरूर ये बड़ा होगा, वैल्यू वाइज जरूर ये बड़ा होगा, बट अफेक्शन वाइज ये कम है। इन उसको तो अफेक्शन है ही नहीं, उल्टा रिपल्सन है ना।
इसीलिए आप क्या बोलेंगे सर, पहली बार में अफेक्शन था, उसने वेलकम करा तभी तो एनर्जी रिलीज हुई। सर दूसरी बार में अफेक्शन नहीं रहा। क्यों नहीं रहा? क्योंकि सर जबरदस्ती इलेक्ट्रॉन ऐड करना पड़ रहा है अनायन में, और तीसरी बार में तो और सर रिपेल कर रहा है, रेजिस्ट कर रहा है कि नहीं भैया मत ऐड करो। तो मैं अगर पूछूँ कि बताओ ElectronAffinity बढ़ा या घटा, ElectronAffinity ज्यादा हुई या कम हुई, मतलब इलेक्ट्रॉन के लिए एफिनिटी लगाओ बढ़ते चली गई या कम होती चली गई? बोलोगे सर कम होती चली गई। क्या बोलोगे सर? एफिनिटी कम होती चली गई। लेकिन पॉइंट क्या है, आपने क्या देखा, मैग्नीट्यूड वाइज वो बढ़ रहा है, मैग्नीट्यूड वाइज बढ़ रहा है, बट अफेक्शन वाइज कम हो रहा है। तो हमें जो ElectronAffinity बोलना होता है एक्चुअली वो कंपैरिजन बोलना होता है उस अफेक्शन का, उस लगाव का। जो रेगुलर क्लास कर रहे हैं उसको इनऑर्गेनिक के लिए अफेक्शन ज्यादा है, जो रेगुलर क्लास नहीं कर रहे हैं उसको इनऑर्गेनिक के लिए अफेक्शन कम है। अलग बात है कि जो डाटा का कंजम्पशन है जो कर रहे हैं उसी का ज्यादा है। तो आप समझिए चीजों को, अफेक्शन एक अलग चीज हुआ और इंथैल्पी का अमाउंट एक अलग चीज हुआ। तो मैं क्या बोलूँगा, ElectronAffinity सक्सेसिव लगा दो, सक्सेसिव ElectronAffinity इंक्रीजेज या डिक्रीजेज? सर डिक्रीजेज, कम होती चली गई। इंक्रीजेज या डिक्रीजेज? बेटा डिक्रीजेज, कम होती चली गई। ध्यान से सुनते जाएँगे। अगले पेज में मैं, आप एकदम डाउट अपना पूछ सकते हैं, जो मन में डाउट है एकदम तुरंत टाइप कर दे सकते हैं, ध्यान से देखिएगा। इस तरह से दो बातें मैं बोलूँगा। पहली बात ध्यान से, successive affinities are always lower. पहला पॉइंट हमने क्या बोला, जो सक्सेसिव एफिनिटीज है वो हमेशा लोअर होता है। जैसे सक्सेसिव आयनाइजेशन एनर्जी हमेशा हायर होता था, इलेक्ट्रॉन निकालते जाओ निकालते जाओ तो सक्सेसिव आयनाइजेशन एनर्जी हमेशा हायर। मतलब हमने क्या बोला बेटा, हमने बोला कि अगर आपसे कोई बोलेगा ई ए वन ज्यादा या ई ए टू, बोलोगे ई ए वन, मतलब अफेक्शन ज्यादा, एफिनिटी मतलब अफेक्शन। ई ए टू ज्यादा या ई ए थ्री, ई ए टू, समझ रहे हैं ना, क्लियर हो गया। तो successive affinities are always lower. अब अगली बात क्या मैं बोलने जा रहा हूं, जरा ध्यान से सुनेंगे। नेक्स्ट पॉइंट मैं बोलने जा रहा हूं, magnitude of enthalpies involved for successive affinities affinities are always higher. बेटा क्लियर कर ले कॉन्सेप्ट, अच्छे अच्छे टीचर का क्लियर नहीं है, अच्छे अच्छे टीचर का क्लियर नहीं है, मतलब बहुत अलग तरह की चीजें समझा रहा हूं, अच्छे से समझते चले जाओ। तो हमने क्या बोला कि मैग्नीट्यूड जो होता है, इंथैल्पी जो इसमें इन्वॉल्व है, वो हमेशा पहले से वैल्यू उसकी ज्यादा होगी, लेकिन फिर भी आपसे बोलेगा कि ElectronAffinity आगे वाले की ज्यादा होगी या कम, तो आप क्या बोलोगे, ElectronAffinity आगे वाले की कम होगी। ध्यान से, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ पहला एफिनिटी नेगेटिव है अगर उसका मैं अमाउंट का मैग्नीट्यूड लूं, और पहला एफिनिटी, दूसरा एफिनिटी पॉजिटिव है, अमाउंट का मैग्नीट्यूड लूं, तीसरा इंथैल्पी भी पॉजिटिव है, अमाउंट का मैग्नीट्यूड लूं, चौथा इंथैल्पी भी पॉजिटिव है, अमाउंट का मैग्नीट्यूड लूं। तो हमने क्या बोला, ध्यान से, हमने बोला पहले से दूसरे का मैग्नीट्यूड ज्यादा है, पहला जितना रिलीज करेगा दूसरा उससे ज्यादा लगेगा, आगे और तेजी से ये इंक्रीमेंट होगा। अच्छे से समझते जाए, बहुत मजेदार। मतलब वैल्यूज वाइज, मैग्नीट्यूड के वैल्यूज वाइज अगर हम अपन बात करें तो ये वैल्यू बढ़ता है क्योंकि रिपल्सन ज्यादा होते जाएगा, और पहले और दूसरे में भी पहले से ज्यादा दूसरे का होता है वैल्यू। फर्क है कि पहले में अफेक्शन है इसलिए नेगेटिव और दूसरे में अफेक्शन नहीं है इसलिए पॉजिटिव। क्लियर हुआ? तो बड़ा मजेदार चीज था, ठीक है। लेकिन अब यहां पर और एक कंक्लूजन इससे बनाते हैं, ध्यान से, एक कंक्लूजन इस पॉइंट से बना रहे हैं। कंक्लूजन ये, देयरफॉर फॉर्मेशन ऑफ मोनोवैलेंट, ध्यान से ध्यान से ध्यान से ध्यान से ध्यान से, पहले कंक्लूजन से पहले एक पॉइंट और लिख दूं। So only first electron affinity could be exothermic. क्या लिखा हमने बेटा? सर आपने लिखा कि सिर्फ पहला ही एफिनिटी जो है वो एक्सोथर्मिक हो सकता है। आप एग्री होंगे इस बात से? बिल्कुल सर, क्योंकि सर हम लोगों ने देखा कि पहली बार में ही बस आपने नेगेटिव साइन लगाया, दूसरी बार से आगे हो ही नहीं सकता है नेगेटिव, क्योंकि सारे में अनायन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन है। क्यों ये सारे पॉजिटिव हो गए? यहां पे जो हमने ऐड किया ये सारा क्यों पॉजिटिव हो गया? अनायन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन, इसीलिए ना पॉजिटिव हो गया।
इसीलिए इन लोगों का डेल्टा एच आगे सारे का पॉजिटिव हो गया। ठीक है, तो मैंने बोला कि सिर्फ पहला ही एफिनिटी एक्सोथर्मिक हो सकता है। आप बोलोगे सर ये तो आप गेम खेल रहे हो, अब आप लिख रहे हो कुड भी हो सकता है, इनऑर्गेनिक में एक चीज का मतलब है पहला सर हो सकता, मतलब क्या पहला भी सर जबरदस्ती एंडोथर्मिक हो सकती है क्या? आराम से सोचो, हमने बोला भी है इनर्ट गैस में क्या करेंगे भाई साहब, इनर्ट गैस वेलकम करेगा, इनर्ट गैस वेलकम करेगा इलेक्ट्रॉन का? नहीं ना, इनर्ट गैस में तो जबरदस्ती करनी होगी, इसलिए वहां पे पॉजिटिव हो जाएगा। जब भी ऑर्बिटल फुल होगा तो वहां पहली बार भी ऐड करने जाओगे तो पॉजिटिव होगा। ऐसा नहीं कि सिर्फ इनर्ट गैस, दूसरे जगहों पे भी बात कर रहा हूं। सर क्या आपने बोल दिया, मैं फिर से समझा रहा हूं। मैंने बोला ये कुड बी, ये टर्म को देखो क्या मतलब हुआ। हमने बोला कि ई ए, ध्यान से सुनेंगे, हमने बोला इसमें कोई दो राय नहीं है कि ई ए वन नेगेटिव, पहला नेगेटिव होगा जनरली, एकदम होना भी चाहिए, लेकिन उस वक्त ई ए वन पहला ही एफिनिटी पॉजिटिव हो जाएगा व्हेन ऑर्बिटल्स आर फुल्ड, uh, फिल्ड। जब ऑर्बिटल कंप्लीटली भरा हुआ है तो उस समय में पहला एफिनिटी ही क्या हो सकता, पॉजिटिव। सर इसका एग्जांपल बिल्कुल एट ए का मेंबर्स जिसका N S two N P six होता है, और कोई टू ए का member two A, two A N S two होता है, हमने पढ़ाया है। बेरिलियम टू एस टू कहां ऐड करोगे, फुल फिल्ड है। और टू बी का भी मेंबर बेटा, क्योंकि टू बी में भी हमने पढ़ाया है N S two N minus one D ten. मैं आगे एक्सप्लेन करूंगा हालांकि, इसलिए परेशान नहीं होना, लेकिन सामान्य तौर पर पहला एफिनिटी नेगेटिव ही होगा, पॉजिटिव तभी हो सकता है, पहली बार में ही ऐड करने पर पॉजिटिव उस वक्त होगा जिस वक्त ऑर्बिटल भरे हुए हैं, जैसे इनर्ट गैस, जैसे टू ए ग्रुप और जैसे टू बी ग्रुप। कहां कहां, जहां ऑर्बिटल, और कहीं ऑर्बिटल भरा हुआ नहीं मिलेगा आपको, या तो इनर्ट गैस में बेटा भरा हुआ मिलेगा, आप देख लो N S two N P six सारे फुल फिल्ड है, या two A group beryllium two S two magnesium three S two calcium four S two है ना, तो सारे ऑर्बिटल भरे हुए हैं, या नहीं तो फिर two B group zinc cadmium mercury, क्या है वहां हिसाब किताब, four S two three D ten भरा हुआ, five S two four D ten भरा हुआ, सिक्स एस टू, समझ रहे हैं ना, तो फाइव डी टेन। तो जब भी आपको ऐसे केसेस हैं तो सिर्फ यही तीन जगह आपको मिलेंगे, टू ए, टू बी और इनर्ट नोबल गैसेज, जहां पहली एफिनिटी ही क्या होती है, पॉजिटिव, लेकिन सामान्य तौर पर पहली एफिनिटी नेगेटिव। कंक्लूजन अब मैं करने जा रहा हूं, आप सभी लोग एक बार, अ, पहले बता दें मेरे को कि हाँ सर समझ में आ रही है चीजें, बस ऐसा नहीं है कि देखे जा रहे हैं। बहुत सारे लोग हैं जो भी हैं, विनोद हैं, ताबिश हैं, लकी हैं, सुशांत हैं, अनंत हैं, गर्व हैं, आयुष हैं, गेमिंग डेमोन है, ईशांत हैं, फहद हैं, प्रवेश हैं, एहतशाम है, खुशी हैं, श्रेयांश हैं, जशवीर हैं, जीशो हैं, चेष्टा है, मुस्कान है, बहुत सारे लोग, रचना है, राधिका है। सभी लोग एक बार पहले क्लियर कर दे कि हाँ सर यहाँ समझ रहा हूँ चीजें, चीजें यहाँ पर क्लियर है, कहीं कोई डाउट नहीं है, नो प्रॉब्लम। सभी लोग एक एक बार बताते जाए प्लीज। आ जाइए, पेज नंबर सिक्स में हूं मैं, एक बार सभी लोग टाइप कर दे। तो आजा बेटा, इस तरह से मैंने क्या बोला, मैंने बोला formation of formation of monovalent anion are generally exothermic. अच्छे से समझ लेने हैं आप। मोनोवैलेंट एनायन का जो फॉर्मेशन है वो फॉर्मेशन, ठीक है सभी लोगों ने लिखा है, यस सर वेरी गुड, ऐसे ही बीच बीच में रिस्पॉन्ड करते रहे। हमने लिखा बेटा formation of monovalent anions are generally exothermic. Generally क्यों लिखा, क्योंकि वही इनर्ट नोबल गैस वाली बातें, टू ए और टू बी वाली बातें। फॉर्मेशन ऑफ मोनोवैलेंट एनायन मतलब एक माइनस एनायन का जो फॉर्मेशन करोगे, एग्जाम्पल लिख लो, एफ से एफ माइनस बनाओ, एक्सोथर्मिक, समझ रहे हो ना आप, आराम से सीखो। आप मान लो कोई भी मोनोवैलेंट बनाओ, ओ से ओ माइनस बना लो, नेगेटिव। मोनोवैलेंट बनाना, बी आर से बी आर माइनस बना लो, नेगेटिव। आप सी से सी माइनस बना लो, नेगेटिव। आप समझ रहे हैं ना, फॉर्मेशन ऑफ मोनोवैलेंट एनायन, यदि आपको एक माइनस वाला एनायन बनाना, मोनोवैलेंट एनायन, तो उसका फॉर्मेशन नेगेटिव होगा। आप एल आई से एल आई माइनस बना लो, नेगेटिव। अच्छा ये छोड़िए ना, आप गोल्ड का बनाइए ना, कितना अच्छा एग्जांपल दे रहे हैं, गोल्ड एयू से एयू माइनस बना ले। आपको अब समझ में आ गया होगा क्योंकि ये सब के सब ई ए वन है और ई ए वन नेगेटिव होता है। हाँ ध्यान से इस तरह से आप करेंगे। लेकिन अगर बेटा आप करने जाएंगे हीलियम का हीलियम माइनस, आप समझ रहे हैं ना, डेल्टा एच पॉजिटिव होगा। आप करने जाएंगे मैग्नीशियम से मैग्नीशियम माइनस, आप समझ पा रहे हैं ना, डेल्टा एच पॉजिटिव होगा क्योंकि ये टू ए का मेंबर है। आप करने जाओगे बेटा जिंक टू बी का मेंबर है, क्या करने जाओगे, जिंक पर माइनस इलेक्ट्रॉन ऐड, तो डेल्टा एच पॉजिटिव होगा। आप समझ पा रहे हैं। तो formation of monovalent anions are generally exothermic. आप इनर्ट नोबल गैसेस और टू ए टू बी का छोड़ के बातें कर रहे हैं। अब मैं बोल रहा हूं अब मैं बोल रहा हूं कि अगले पॉइंट में formation of formation of divalent anions और polyvalent anions, polyvalent anions are necessarily endothermic. Endothermic नहीं, नेसेसरली एंडोथर्मिक। डायवैलेंट एनायन और पॉलीवैलेंट एनायन का फॉर्मेशन अगर आप करेंगे तो वो हर हाल में एंडोथर्मिक होगा, क्योंकि H, H, E A two, E A three, so on so on, मतलब higher affinities are, higher affinities are always positive, सही है ना? क्योंकि हायर एफिनिटीज जो होते हैं वो हमेशा पॉजिटिव होते हैं, इसीलिए आप डायवैलेंट, ट्राइवैलेंट या पॉलीवैलेंट एनायन का फॉर्मेशन करेंगे तो वो हर हाल में एंडोथर्मिक होगा। मैं इसको भी करके दिखा रहा हूं बेटा, प्लीज अच्छे से देखेंगे। जैसे पहला नंबर है ओ पर डबल माइनस ऑक्साइड फॉर्मेशन, करवा के देखता हूं ध्यान से। बोलोगे कि सर ऑक्साइड कैसे बनेगा? दो स्टेप में। पहला स्टेप ओ गैसियस में एक इलेक्ट्रॉन ऐड होगा और ओ माइनस बन जाएगा, इसका जो डेल्टा एच होगा वो माइनस ई ए वन होगा, क्योंकि फर्स्ट एफिनिटी तो एक्सो होता है, सिर्फ इंडो होता है कहां पे, inert gas, noble gas, two A two B में, सिर्फ वहां पे। फिर बोलोगे कि सर ऑक्साइड बनाने के लिए ओ माइनस में एक बार और ऐड होगा तो ओ पर डबल माइनस बनेगा, समझ रहे ना। अब जो डेल्टा एच होगा वो होगा plus E A one, E A two. आपने पढ़ा है कि मैग्नीट्यूड में ई ए वन कम होता है और मैग्नीट्यूड में ई ए टू ज्यादा होता है, इसीलिए जब कुल मिला के ऐड करोगे, कुल मिला के ऐड करोगे तो ओ गैसियस में दो इलेक्ट्रॉन ऐड करोगे, ओ पर टू माइनस गैसियस बनेगा और इसका जो डेल्टा एच होगा वो माइनस ई ए वन और प्लस ई ए टू होगा। ई ए वन कम है मैग्नीट्यूड में, ई ए टू ज्यादा है मैग्नीट्यूड में, कुल मिला के पॉजिटिव हो गया, फॉर्मेशन इंडोथर्मिक हो गया, इंडोथर्मिक फॉर्मेशन। आप एक बार 19 NEET का पेपर शायद देख लें, सॉरी 19 कह रहा हूं, 16 NEET का पेपर एक बार आप देख लें, उसमें एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन, हालांकि ये क्वेश्चन बहुत बार बहुत सारे कंपटीशन ने पूछा है, शायद ही इंडिया का कोई, अ, मेडिकल और इंजीनियरिंग एंट्रेंस या एनडीए में इवन कि उन लोगों ने ना पूछा हो, सभी लोगों ने पूछा है, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है कि क्यों ऑक्साइड का फॉर्मेशन इंडोथर्मिक होता है। तो रीजन साफ है कि फर्स्ट एफिनिटी के मैग्नीट्यूड से सेकंड एफिनिटी का मैग्नीट्यूड ज्यादा होता है, फर्स्ट एफिनिटी एक्सो है लेकिन सेकंड एफिनिटी लार्जली इंडो है, तो ओवरऑल आपका इंडो है। लेकिन जो NEET 16 में एक क्वेश्चन आया था उसमें क्वेश्चन ऐसे बोला था ऑक्साइड ओ पर डबल माइनस का इनर्ट और नोबल गैस स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है, फिर भी उसका डेल्टा एच फॉर्मेशन पॉजिटिव क्यों है? ये थोड़ा अच्छा था, थोड़ा अच्छा है क्वेश्चन। क्या बोला मैंने? मैंने बोला कि अगर आप ओ पर माइनस को देखें तो ये इनर्ट गैस नहीं बना अभी, लेकिन ओ पर डबल माइनस तो टू पी सिक्स होकर के इनर्ट नोबल गैस हो गया, इनर्ट नोबल गैस हो गया। तो कहने का यह मतलब है कि यदि ये स्टेबिलिटी अटेन कर रहा है कॉन्फ़िगरेशन में, ये स्टेबिलिटी अटेन कर रहा है कॉन्फ़िगरेशन में, तो फिर स्टेबिलिटी का मतलब एनर्जी का घटना, तो एनर्जी बढ़ कैसे गया, एंडोथर्मिक कैसे हो गया? तो पॉइंट क्या है कि डेफिनेटली इसमें कोई दो राय नहीं है कि वो स्टेबिलिटी अटेन कर रहा है। तो स्टेबिलिटी अटेन करने से एनर्जी कम भी हो रही होगी, लेकिन रिपल्सन इसका मतलब डोमिनेट कर गया किस पर? Achieving inert gas stability configuration पर ज्यादा रिपल्सन हो गया। जैसे पढ़ना हर लोग चाहते हैं, वो डेल्टा एच अगर उसकी नेगेटिव ले लो, लेकिन फिर भी हर लोग नहीं पढ़ पाते हैं, ओवरऑल डेल्टा एच पॉजिटिव क्यों हो गया? क्योंकि पढ़ने की टेंडेंसी पर कोई और रिपल, रिपल्सिव टेंडेंसी भारी हो गई होगी। डेल्टा एच नेगेटिव जो चीज करवा सकता था उस पर कोई दूसरी चीज ऐसी भारी हो गई कि अल्टीमेटली रिजल्ट क्या आया, कुछ भी हो मैं पढ़ेगा नहीं शाला। समझ रहे ना बातों को? तो बेटा क्या यहां पर बोलोगे कि इंडोथर्मिक फॉर्मेशन है, आप ब्रैकेट में लिख सकते हैं स्टेबिलिटी जो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन की वजह से आती है उस पर डोमिनेट कर रहा होगा एक्चुअली रिपल्सन। तो आपने देखा कि ऑक्साइड फॉर्मेशन इंडोथर्मिक है, ए नंबर था ये, मैं बी में करवाता हूं, ध्यान से देखें। ऑक्साइड के बाद कोई और ले लो, मान लो थोड़ी देर के लिए ध्यान से आ, ले लो फॉस्फाइड फॉर्मेशन, अच्छे से देखिएगा, अब आप चीजें समझ पा रहे होंगे। सर पहले P से P माइनस बनेगा, minus E A one, P minus से P पर टू माइनस बनेगा, plus E A two, P पर टू माइनस से पी पर थ्री माइनस बनेगा प्लस ई ए थ्री। कुल मिला के जब आप ऐड करेंगे तो आपका P गैसियस थ्री पी थ्री में आपने अल्टीमेटली तीन इलेक्ट्रॉन ऐड करा और फॉर्मेशन हुआ पी पर थ्री माइनस गैसियस का, और अब ये हो गया थ्री पी सिक्स, यही है ना। और इसका जो डेल्टा एच है वो अल्टीमेटली पॉजिटिव है, और पॉजिटिव में भी लार्ज पॉजिटिव है बेटा, पॉजिटिव भी नहीं होगा, लार्ज पॉजिटिव, क्योंकि धीरे धीरे आपका ये जितना नेगेटिव होगा ये कम होगा, ये पॉजिटिव में ज्यादा होगा और ये और ज्यादा होगा। तो अल्टीमेटली जितना इलेक्ट्रॉन ऐड करोगे ना उतना ये वैल्यू पॉजिटिव, उतना ज्यादा पॉजिटिव होते चले जाएगा। मतलब सर आप क्या ये कहना चाहते हो कि सी पर फोर माइनस, इसको मिथेनाइड बोलते हैं बेटा, कार्बाइड जो बोलते हो ना, याद रखना आगे से, मिथेनाइड कार्बाइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मिथेनाइड, क्योंकि मीथेन सी एच फोर होता है ना, तो मीथेन वाला अनायन है, तो मिथेनाइड कार्बाइड बोलते हैं। इसका अगर आपने फॉर्मेशन करवाया, आप समझ पा रहे होंगे, अब, अब क्लियर हो गया होगा आपका। अब मैं सारे स्टेप नहीं लिखूंगा, डायरेक्ट लिखूंगा। सी गैसियस पर हमने फोर इलेक्ट्रॉन ऐड किया, सी पर फोर माइनस गैसियस बना, जो इसका डेल्टा एच आएगा वो वेरी लार्ज पॉजिटिव होएगा। आप समझ गए होंगे वजह। आगे इसमें ई ए फोर भी ऐड होगा, वो और बड़ा पॉजिटिव हो जाएगा वैल्यू। तो कंक्लूजन क्या आया, सिर्फ और सिर्फ जो आपका फर्स्ट एफिनिटी है दैट कुड बी एक्सोथर्मिक। यही हमने लिखा कंक्लूजन में, यहां पे देख लो, only first electron affinity could be exothermic. सिर्फ और सिर्फ पहला एफिनिटी ही क्या हो सकता है, एक्सोथर्मिक हो सकता है। आप बोलेंगे all higher affinities are necessarily endothermic without any exception. All higher affinities are necessarily endothermic. पहली बार को छोड़ के आगे सारे एफिनिटीज जो हैं वो हर हाल में इंडोथर्मिक होंगे, एकदम हर हाल में इंडोथर्मिक होंगे। आपको बातें समझ में आई होंगी। तो आज मैं यहां पर आज के लेक्चर को यहां टर्मिनेट करूंगा, एकदम छोटा सा ही रखूंगा, ज्यादा लंबा नहीं। इंट्रोडक्शन लेक्चर एक ये हो गया। आज इंट्रोडक्शन में आपने क्या सीखा एक बार let me repeat it again. हमने बोला ElectronAffinity और इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी। आप शुरू में कंफ्यूज थे सर दो चीजें क्यों। हमने पहले बोला कि ये रिलेटेड है एटम या मॉलिक्यूल का ionization by addition of electron, electron add करके आयोनाइज। हमने क्लियर किया कि आप जब भी इलेक्ट्रॉन ऐड करते हैं एटम या मॉलिक्यूल में, जिसका जो डेल्टा एच है उसी को आप इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी बोलते हैं, इंथैल्पी चेंज को।
फिर हमने बोला कि आप एक एटम में जब इलेक्ट्रॉन ऐड करते हैं तो चूंकि जेड इफेक्टिव के प्रभाव में इलेक्ट्रॉन अपने आप ऐड हो जाता है, फिक्स हो जाता है, इसलिए डेल्टा एच नेगेटिव होगा इस चेंज का, और हम बोलेंगे कि जो डेल्टा एच है वही इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी या एफिनिटी। अभी तक हमने माइनस प्लस नहीं लगाया, हमने बोला कि यह सामान्य तौर पर एक्सोथर्मिक होगा क्योंकि इलेक्ट्रॉन अपने आप ऐड हो रहा है। तो हमने एफिनिटी को डिफाइन किया कि इस तरह से अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज है, रिलीज है जब एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन को आउटर मोस्ट ऑर्बिट में आइसोलेटेड गैसियस एटम में ऐड करते हैं। हमने इक्वेशन के हिसाब से लिख दिया कि x में x माइनस, तो डेल्टा एच जो है यही आपका EGE है। अब हमने फैक्टर्स के तरफ जब ट्वेल्थ की तरफ हम लोग अब स्टेप करते हैं इलेवेंथ के बाद, तो हमने बोला लगातार अगर आप इलेक्ट्रॉन ऐड करोगे तो पहली बार में जो एनर्जी, अ, इंथैल्पी का मैग्नीट्यूड होगा EGE1 बोला, दूसरी बार में EGE2, लेकिन पहली बार में नेगेटिव होगा इसलिए माइनस साइन लगाया और दूसरी बार में पॉजिटिव होगा तो प्लस साइन लगाया। तो ये जो माइनस प्लस है एक्चुअली ये रिलेटिव एफिनिटी को दिखा रहा है, तुलनात्मक लगाव को दिखा रहा है कि आपको लगाव था, आपको लगाव नहीं है। तो इसी जो कंपैरिजन है किस चीज का, एफिनिटी का, अफेक्शन का, इसी को आप क्या बोलते हैं, ElectronAffinity. तो नेगेटिव पॉजिटिव, पॉजिटिव मतलब अफेक्शन नहीं है, नेगेटिव मतलब अफेक्शन है। हमने किया इस तरह से कि EGE मेजरमेंट हो गया डेल्टा एच का, EA मेजरमेंट हो गया रिलेटिव टेंडेंसी टुवर्ड्स अफेक्शन का। अगर एफिनिटी नेगेटिव है मतलब अफेक्शन, अगर एफिनिटी पॉजिटिव है मतलब अफेक्शन नहीं है। पहली बार में जितनी एनर्जी रिलीज होती है दूसरी बार में उससे ज्यादा लगती है और तीसरी बार में और ज्यादा लगती है। इस वजह से आप बोलेंगे कि मैग्नीट्यूड हमेशा बढ़ेगा बट एफिनिटी अफेक्शन कम होगा। तो अगर आपसे बोला जाए कि फर्स्ट एफिनिटी ज्यादा होता है कि सेकंड, आप बोलेंगे फर्स्ट, क्योंकि पहली बार में अफेक्शन ज्यादा होगा। जैसे बच्चों से बोला जाता है कि फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा है कि सेकंड, तो क्या आप बोलते हो सेकंड, क्योंकि उसमें ज्यादा लगता। तो इस तरह से हमने लिखा कि पहला ही एफिनिटी एक्सोथर्मिक हो सकता है, बाकी सारे अनायन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन के कारण पॉजिटिव होंगे। अगर आप अनायन का फॉर्मेशन करवाते हैं तो मोनोवैलेंट अनायंस का फॉर्मेशन एक्सोथर्मिक होगा, टू ए टू बी और इनर्ट नोबल गैसेस को छोड़ के, और जितने भी पॉलीवैलेंट या डाइवैलेंट ट्राइवैलेंट वाले अनायंस हैं उनका फॉर्मेशन इंडोथर्मिक होगा। एक एप्लीकेशन और ऐड करता हूं, बस एक मिनट के लिए आज के लेक्चर में यह भी मैं ऐड करता हूं एक एप्लीकेशन, ध्यान से, कंपैरिजन ऑफ रिलेटिव एफिनिटी, इसको समझना बहुत जरूरी है। आपका यहां से आज वाला लेक्चर क्लियर हो जाएगा, इसलिए मैं ये एप्लीकेशन कर रहा हूं। कंपैरिजन ऑफ रिलेटिव एफिनिटी, बस दो तीन चार मिनट की रिकॉर्डिंग और जाएगी। देखिए मान लीजिए हमने दो सिचुएशन लिया, एक ए को हमने ए माइनस बनाया ठीक है, और इसका ध्यान से डेल्टा एच जो है, जो कुछ भी ElectronAffinity है, पहला एफिनिटी ई ए वन, ध्यान से। और दूसरे सिचुएशन में हमने एक और एटम ले लिया बी, बी को हमने वर्सेज कंपैरिजन है बी माइनस बनाया और इसका भी डेल्टा एच जो कुछ भी होगा एफिनिटी ई ए वन, दोनों एटम का, वो ए का ये बी का। अब अलग-अलग सिचुएशन तैयार कर रहा हूं मैं, अलग-अलग सिचुएशन मतलब मान लो एक सिचुएशन ध्यान से वन में इसका एफिनिटी है, पहला affinity E A one minus X और इसका एफिनिटी है मान लो माइनस वाई और एक्स बड़ा है वाई से, ऐसा मान लो। ध्यान से सुनोगे हमने क्या बोला, हमने बोला ए का एफिनिटी लिख दिया हमने माइनस एक्स और बी का एफिनिटी लिख दिया हमने माइनस वाई और मैग्नीट्यूड मान लो कि एक्स बड़ा है वाई से, मैग्नीट्यूड ए का एफिनिटी क्या लिखा माइनस एक्स, बी का एफिनिटी क्या लिखा माइनस वाई। और हमने क्या बोला बेटा, आप लोगों को साथ में वीडियो, मतलब जैसे ही आप वीडियो देख रहे हैं तो आपको इसका आंसर करना, फिर चेक करना है कि सही है कि गलत। तो ए का एफिनिटी माइनस एक्स, बी का एफिनिटी माइनस वाई, मतलब दोनों ने रिलीज किया, मतलब दोनों को लगा है, लेकिन ए का मैग्नीट्यूड ज्यादा है, एक्स ज्यादा है, मतलब वो ज्यादा रिलीज कर रहा है। तो मैं पूछ रहा हूं कि बताओ किसकी एफिनिटी ज्यादा है, ए की या बी की? अगर आपसे पूछा जाए किसकी एफिनिटी ज्यादा होगी, ए का मोर नेगेटिव है, बी का लेस नेगेटिव है। ए ने भी रिलीज किया, बी ने भी रिलीज किया, तो किसकी एफिनिटी ज्यादा होगी? अगर आपका जवाब है ए का तो सही जवाब है। उसने ज्यादा रिलीज करी, इसका मतलब उसको ज्यादा अफेक्शन था, समझे पॉइंट? उसने ज्यादा रिलीज करे, इसका मतलब उसको अफेक्शन ज्यादा था, इसलिए ए और बी में एफिनिटी ए का ज्यादा होगा। आपको समझ में आया होगा कि मैं क्या करवाना चाह रहा हूं, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा इससे। एक ने ज्यादा रिलीज कर, दोनों ने रिलीज करा, एक ने कम, तो एफिनिटी किसका ज्यादा बोलते हैं? जो ज्यादा रिलीज करे। सर और एक एग्जांपल कराओ, मजा आ जाएगा। बिल्कुल, मान लो बी सिचुएशन, ए का एफिनिटी फिर से लो माइनस एक्स और बी का एफिनिटी एक बार फिर से ले लो, इस बार प्लस वाई, और मैग्नीट्यूड एक्स का ज्यादा बोल दिया मैंने, ऐसा मान लो। अब मेरा सवाल फिर वही है कि एफिनिटी ए का ज्यादा होगा कि बी का? सोचो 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 सोचो। हमने क्या बोला, ए ने रिलीज किया, बी ने गेन किया, मतलब जबरदस्ती ऐड हो रहा। तो affinity is the measurement of affection. तो ए ने रिलीज किया मतलब उसको अफेक्शन है, तो ए और बी में एफिनिटी किसकी ज्यादा? ए की ज्यादा, और मैग्नीट्यूड वाइज भी वही ज्यादा है।
मतलब वो ज्यादा रिलीज कर रहा है और ये कम ले रहा है बी वाला एटम, लेकिन उससे मतलब नहीं है ज्यादा रिलीज कर रहा, वो रिलीज कर रहा है, वो खुद से पढ़ाई कर रहा है और इसके साथ जबरदस्ती करनी पड़ रही है। आपको समझ में आ गया होगा। इसलिए पढ़ाई की टेंडेंसी किसको ज्यादा होगी? जो खुद से कर रहा है, जिसको पिटाई लगे उसको नहीं। तो चलो आपको ये क्लियर हुआ होगा। मैं फिर यहां पर एक एप्लीकेशन इसी से करवा करके मैं आपका सब क्लियर कर दे रहा हूं। आ जाइए, आ जाइए, आ जाइए। मान लीजिए ऐसा सिचुएशन कि ए की एफिनिटी माइनस एक्स और बी की एफिनिटी प्लस वाई, और इस बार मैं बोलूंगा एक्स से बड़ा मैग्नीट्यूड है वाई का। अब बताओ एफिनिटी किसकी ज्यादा है? जल्दी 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 बोलोगे कि sir A minus X release करा, बी प्लस वाई, और इस बार वाई का मैग्नीट्यूड ज्यादा है, मतलब ये खुद से पढ़ रहा है, ये जबरदस्ती पढ़ रहा है, ऊपर से इसकी कुटाई भी ज्यादा हो रही है। तो सर अफेक्शन पढ़ाई के लिए लगाओ, उसी को ज्यादा होगी। अभी भी ए की ज्यादा, अब ए की बहुत ज्यादा हो गई बी से, क्योंकि मैग्नीट्यूड नहीं, बहुत ज्यादा नहीं हुई, सॉरी, हाँ बहुत ज्यादा हो गई क्योंकि बी बहुत बड़ा पॉजिटिव हो गया है। नहीं, किसका मैग्नीट्यूड ज्यादा है? हाँ इसका बड़ा पॉजिटिव हो गया ना, मतलब ज्यादा रिपेल कर रहा है। अगला सिचुएशन, मतलब पॉजिटिव का कम होगा नेगेटिव से। अगला सिचुएशन, अगर मैं दोनों को पॉजिटिव करूं तो क्या होता है? नहीं समझे? ए का एफिनिटी मैंने कर दिया प्लस एक्स और बी का एफिनिटी हमने कर दिया प्लस वाई, और इस बार एक्स बड़ा है वाई से, ऐसा मान लिया। तब आपको देखना है, बताना है बेटा कि किसमें अफेक्शन या एफिनिटी ज्यादा होगी। क्या बोला मैंने? फिर से देखो, ए भी जबरदस्ती पढ़ाई कर रहा, कुटाई, बी भी जबरदस्ती पढ़ाई कर रहा, कुटाई, दोनों में से कोई ऐड नहीं कर रहा है, तो कौन, किसको पढ़ाई की टेंडेंसी ज्यादा होगी? जिसको कुटाई ज्यादा होगी या जिसको कुटाई कम होगी? ऑब्वियस सी बात है जिसको कम होगी। हा? आपके बैच में सब लोग तो जबरदस्ती ही पढ़ते हो, लेकिन रिलेटिवली जो कम जबरदस्ती के साथ पढ़ लेते हो उसको टेंडेंसी ज्यादा होगी। तो ये एक्स का मैग्नीट्यूड ज्यादा है, मतलब वहां ज्यादा रिपेल करेगा, इसलिए एफिनिटी किसकी ज्यादा होगी, ए की या बी की? बिल्कुल बी की, क्योंकि इसको कम एनर्जी देना पड़ा और उसको ज्यादा देना पड़ा। आपका ये भी क्लियर हो गया होगा। अब अगर एक इसमें आखिरी एप्लीकेशन में मैं ऐड कर दूं, ये ए की एफिनिटी मान लो ध्यान से माइनस एक्स, और ध्यान से आखिरी एप्लीकेशन, और बी की एफिनिटी मान लो जीरो। ए की एफिनिटी कितनी? माइनस एक्स, ए की एफिनिटी कितनी? माइनस एक्स, और बी की एफिनिटी कितनी? जीरो। अब मैं पूछने जा रहा हूं कि किसकी एफिनिटी ज्यादा है, ए या बी, किसकी? सोचो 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 सोचो। आखिरी सवाल का जवाब दे करके आप जाना है, मतलब इसको सिर्फ मैं कर दूंगा, आप जल्दी से आंसर करें। आपके अकॉर्डिंग क्या लग रहा है, ए या बी, किसकी एफिनिटी ज्यादा? ए की एफिनिटी है माइनस एक्स और बी की एफिनिटी है जीरो। आपको क्या लगता है? जल्दी से आंसर करें, मैं देख रहा हूं स्क्रीन पे। ए की एफिनिटी है माइनस एक्स और बी की एफिनिटी है जीरो।
माइनस नहीं, plus plus plus, sorry sorry sorry, plus, sorry sorry sorry, plus x, और बी की एफिनिटी है जीरो। जल्दी से आंसर करो। सॉरी सॉरी, अगर किसी ने कुछ टाइप कर दिया है जल्दबाजी में तो डिलीट कर ले। ए की एफिनिटी है प्लस एक्स और बी की एफिनिटी है जीरो, तो किसकी एफिनिटी ज्यादा बोली जाएगी, ए या बी? जल्दी से आंसर्स आ रहे हैं आप लोगों के, जल्दी से जल्दी से। ये बस आज का आखिरी पेज है। ए की एफिनिटी है प्लस एक्स और बी की एफिनिटी है जीरो। मैं देखना चाहता हूं अब आप, आपको क्या आ रहा है। चलो, सबसे तेज जवाब श्रेयांश का पहुंचा है बी। फिर उसके बाद अगला जवाब ईशांत का आया है, he is also telling B. Jasveer is saying B, B B B B. सारे लोग continuously you people are saying that कि बी की एफिनिटी ज्यादा है। गुड, और जवाब लोग और देते जाइए, सभी लोग बी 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 कंटिन्यूअस आ रहे हैं। यही देखना है समझ में आया अल्टीमेटली या नहीं। जल्दी से जल्दी से जल्दी से आते जाइए, बी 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 आइए। एक जवाब ए भी आ रहा है, रचित का ए आया, रचित भूषण अग्रवाल ए। बाकी सारे लोगों ने अब तक बी दिया है जवाब। B B B B B B A A A एक और आ गया है, चेस्टा। जल्दी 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 जल्दी, बहुत अच्छी चीज बताऊंगा। चलो अब ऐसे मैं समझा रहा हूं, ठीक है, आप सब लोग, बहुत सारे लोगों ने जवाब दिया, ठीक है, अब ऐसे समझा रहा हूं। ए का हमने बोला एफिनिटी है प्लस एक्स, मतलब वो ऐड नहीं कर रहा है, जबरदस्ती ऐड कराया गया है वर्क डन करके, समझ रहे हो ना। और बी की एफिनिटी जीरो, जीरो मतलब क्या है? जीरो मतलब ना भैया ना, हम नहीं लेंगे। तो अब सोचो दो स्टूडेंट, एक स्टूडेंट जिसके साथ जबरदस्ती की गई उसने पढ़ाई कर ली, जबरदस्ती के साथ कुटाई पिटाई हुई कर ली। दूसरे ने बोल दिया ना भैया हम तो शाण है शाण, हाँ बुल, हमसे पढ़ाई ना होगा, उसने साफ हाथ खड़ा कर दिया। तो अब आप ही बताओ रिलेटिवली किसको पढ़ाई की टेंडेंसी ज्यादा हुई, आप ही बताओ, जिसकी कुटाई हुई उसकी, या जो दूसरा जो बुल निकला सीधा हाथ खड़ा कर दिया और पैर भी ऊपर कर दिया, हमसे ना हो पाएगा। तो किसको टेंडेंसी ज्यादा हुई पढ़ाई की बताओ?
कुटाई वाले की, कि जिसने हाथ खड़ा कर दिया कि नहीं हमसे पढ़ाई हो ही नहीं सकता उसकी? बोलना जल्दी बोल, किसको टेंडेंसी ज्यादा हुआ? <laughs> तो मैं क्लियर करता हूं, तुम लोगों के बैच में दोनों तरह के स्टूडेंट्स हैं। स्टूडेंट्स जो ए वाले हैं, ये वाले प्लस एक्स वाले, वो तुम लोग हो, जबरदस्ती पढ़ाई कर रहे हो, कौन सा मतलब मन से कर रहे हो भाई। <laughs> हा? हमने तो आपके बैच को कभी ऐसे भी पढ़ाया है कि इतनी सारी जबरदस्ती की गई कि एक दिन में एक ही सिर्फ क्लास अटेंड कर रहे थे, बाकी सब गायब थे उस दिन, फिर भी मैंने पढ़ाया था। तो आप लोग हो गए ए वाले, जो क्लास अटेंड ही नहीं करते वो हो गए जीरो वाले। तो किसको टेंडेंसी ज्यादा है इनऑर्गेनिक की तरफ पढ़ाई की? ऑब्वियस है इसको ज्यादा है, इसलिए जीरो नहीं बोलेंगे आप, क्योंकि जीरो का मतलब हुआ एडिशन नहीं हुआ, थियोरेटिकली नो एडिशन। तो जब एडिशन ही नहीं हुआ तो एफिनिटी कहां से हुआ? ठीक है, मैं दिखाऊंगा वैसे आगे। तो चलो ये ज्यादा हो गई आपकी फाइनली एक ही। इस तरह से आज के लेक्चर को कंक्लूड कर रहा हूं। उम्मीद है आपको मजा आया होगा, आपने सीखा होगा अच्छे से। एक बार बता दे कैसा रहा आज का एक्सपीरियंस ElectronAffinity का। मैं कुमार मन्नू आप सभी से विदा लेता हूं ये बोलते हुए कि अगला लेक्चर इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी एफिनिटी का बहुत धमाकेदार होने जा रहा है। और आज के इस लेक्चर नोट्स में आपके लिए कुछ क्वेश्चंस होंगे आयोनाइजेशन एनर्जी पर बेस्ड, एटॉमिक साइज पर बेस्ड, आपको उसको सॉल्व करके आएंगे। अलविदा दोस्तों, बहुत सारा प्यार। आप बता दें कैसा रहा आज का। Thank you so much.